देहरा दून में प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी की रैली में भारी भीड जुटी। प्रधान मंत्री को सुनने के लिए सुभे खरीब नौ बजे से लोग जुटना शुरू हो गए। हाला कि प्रदाहन मंत्री की सुरक्षा को लेकर कई इंतिजाम किये गए थे जिससे लोगों को रैली स्थल तक पहुँचने में दिक्कते भी पेश आई लेकिन इसके बाद लोग रैली स्थल तक पहुँचे और पूरा परेड ग्राउंड खचा खच भरा नज़र आया देहरादून के परेड ग्राउंड में भारी भीर नज़र आई तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी भी खासे उत्साहित नज़र आये उन्होंने रैली को संबोधित करते हुए कहा कि जब वो 2014 में देहरादून आये थे तो परेड ग्राउंड आधा खाली था इसके बाद भी जनता ने विरोधियों को घर बिठा दिया इस बार परेड ग्राउंड में कहीं ज़्यादा भीड है तो जनता से उनकी उम्मीद भी ज्यादा है प्रधान मंतरी ने रैली को संबोधित करते हुए कहा कि उत्राखंड को डबल इंजन वाली सरकार चाहिए उन्होंने कहा कि अटल विहारी वाजपेई ने उत्राखंड का गठन किया लेकिन प्रदेश में विकास कारियों को वो रफ्तार नहीं मिली जो कि मिलनी चाहिए थी उन्होंने 2017 में डबल इंजन लगाने की अपील की ताकि प्रदेश विकास के पतपर तेजी से आगे बढ़े प्रदान मंत्री ने All Weather Road का जिक्र करते हुए कहा कि ये प्रोजेक्ट केदारनाथ हाथसे की शिकार हुए लोगों के लिए श्रद्धान जली है उन्होंने चारधाम यात्रा प्रोजेक्ट के तहत बन रही All Weather Road को पहाड के लोगों के हित में बताया और कहा कि इससे लोगों को घर बैठे रोजगार तो मिलेगा ही सडक बनने से लोग अपने बुज़र्ग माबाप को आसानी से चारधाम यात्रा के दर्शन करा सकेंगे ये योजना देश के हर कोने से उस भेंग कर हादसे में जो लोग मारे गए थे उनको एक प्रकार से तरपन है स्रत धांज लिए आज का ये प्रकल्प उन वुरुद्ध माबाप जो आने वाले दिनों में जब यात्रा के लिए आएंगे और सडक बीना अवरोत ले जाती होगी कितने आशिरवाद हिंदुस्तान भर से मिलने वाले हैं इसका आप अंदाज लगा सकते हो प्रधान मंत्री ने कॉंग्रस पर निशाना साते हुए कहा कि इस परियोजना पर पहले कभी नहीं सोचा गया जब कि ये परियोजना हर किसी के हित में है खास कर चारधाम यात्रा पर पहुँचने वाले शद्धालूं को खासी सुविधा होगी और उनकी सुरक्षित यात्रा भी हो सकेगी परियोजना कलाब देश ही नहीं विदेश से आने वाले शद्धालूं को भी मिलेगा प्रधान मंत्री ने अपने भाशन में सड़क परिवाहन मंत्री नितिन गटकरी की भी तारीव की उन्होंने कहा कि नितिन गटकरी ने सौ सालों के लिए इस प्रोजेक्ट को तयार किया है जिसके लिए दुनिया की कई बड़ी कंपनियों की मदद ली गई प्रधान मंत्री ने कहा कि पहले यात्रा कराने के लिए श्रमन कुमार को याद किया जाता था लेकिन जब सड़क बन कर तयार हो जाएगी तो उनकी सरकार को भी लोग याद करेंगे प्रधानमंत्री ने पहाड के पलायन का जिक्र करते हुए कहा कि पहाड का पानी और पहाड की जवानी पहाडों के काम नहीं आती प्रधानमंत्री ने कहा कि उन्होंने इस कहावत को बदलने का निर्णे किया है प्रधान मंत्री के मुताबिक वो ऐसा उत्राखंड बनाना चाहते हैं जहां से लोग घरों को छोड़कर शेहरों का रोखना करें बल्कि घरगाओं में ही उन्हें रोजगार मिले पहाड का पानी भी पहाड को काम आएगा ये पहाड की जवानी भी पहाड को काम आएगी ऐसा उत्राखंड बनाएंगे कि यहाँ के जवानों को ये हिमाले थोड़कर के शेहरों की गंदी गालियों में जिन्दिगी गुजारने के लिए मजबूर न होना पड़े प्रधानमंत्री की रैली में जो जनसायलाब उम्रा उसने पहाड के ठंडे मौसम के बावजोद गरमाहड ला दी हाला कि जो भीर नजर आई वो आने वाले चुनाओं में बोटों में तब्दील होगी या नहीं ये चुनाओं के बाद ही मालूम हो सकेगा लेकिन इससे बीजेबी कारेकरताओं का उत्साहतों कई गुना बढ़ गया है देहरादून से सुनु सिंग के साथ ब्योरो रिपोर्ट इंडिया 24-7